नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel SCHOOL MATHEMATICS में। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अलजेब्रा ऑफ रियल फंक्शंस। इसके साथ ही साथ मिसलेनियस एक्सरसाइज के पहले के जो एग्जाम्पल्स हैं उनको मैं डिस्कस करूंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम। सबसे पहले आज का हमारा टॉपिक है अलजेब्रा ऑफ रियल फंक्शंस। तो दोस्तों, आपने अलजेब्रा वर्ड छोटी क्लास से ही पढ़ा होगा। अलजेब्रा वर्ड का मीनिंग क्या होता है कि जब हम नंबर्स की बजाय, जैसे बहुत से मैथमेटिक्स हैं उसमें नंबर्स का यूज करते हैं या अर्थमेटिक हुआ जैसे यहाँ पे नंबर्स को प्लस माइनस इंटू करते हैं, वैसे ही अलजेब्रा में हम नंबर्स की बजाय लेटर्स का यूज करते हैं। जैसे एक्स यूज कर दिया, वाई या कोई भी सिंबल यूज करेंगे। तो यहाँ पे इसलिए ये यूज किया गया है word algebra of real functions. तो यहाँ पे देखिए मैंने लिख भी दिया है दोस्तों, यहाँ पे अलजेब्रा यूजेस लेटर्स एक्स और वाई और अदर सिंबल्स, मतलब एक्स वाई या कोई भी सिंबल हम यूज कर सकते हैं लेटर्स की बजाय। तो सबसे पहले आता है addition of two real functions. तो देखिए यहाँ पे आप ध्यान से, यहाँ पे देखिए एडिशन, जैसे हम नंबर्स को प्लस करते हैं वैसे देखिए फंक्शंस का भी एडिशन डिफाइन किया गया है। Let f such that a to b and g such that a to r be any two real functions. Real functions क्या होता है दोस्तों, जैसे कोई फंक्शन है f such that a to b, तो रियल फंक्शन का मतलब हो गया यहाँ पे ए और बी दोनों ही रियल नंबर के सेट के सबसेट्स हो जाएं, या दोनों के एलिमेंट्स क्या हो जाएं, ये रियल नंबर्स हों। तो ठीक है, यहाँ पे देखिए दोनों के डोमेन को डोमेन सेम है, तो एक फंक्शन हो गया एफ ए टू आर, दूसरा फंक्शन हो गया जी। तो दोनों का सम जो हो जाएगा एफ प्लस जी से डिनोट करेंगे। एफ और जी का सम क्या हो जाएगा, एफ प्लस जी। ये कहाँ से कहाँ होगा, सेम ए टू आर ही होगा। यहाँ पे ए क्या है, A is subset of set of real numbers. तो डिफाइन कैसे करेंगे, एफ प्लस जी दोनों मिलकर दोनों का सम है। ये एक्स का इमेज कैसे निकालेंगे, इनका हो जाएगा sum of images means f x plus g x. इस तरह से हम डिफाइन करेंगे, जैसे f plus g of x, ये हो जाएगा यहाँ पे एफ एक्स प्लस जी। इस तरह से हम डिफाइन करेंगे। एक्स कहाँ होगा, यही डोमेन में होगा इनके, एक्स बिलोंग्स टू ए, इसलिए दोनों का डोमेन सेम लिया गया है। तो दोस्तों इसी तरह से हम डिफाइन करेंगे subtraction of two real function, जैसे वहाँ पे प्लस था तो ऐसे ही यहाँ पे क्या आ जाएगा, minus. Let f such that a to r and g such that a to r be any two real functions, वही हो गया real functions where a subset of R, then we define. अब देखिए माइनस कैसे डिफाइन करेंगे, f minus g, f minus g कहाँ से कहाँ फंक्शन होगा, f minus g sub such that a to r, जैसे एफ ए टू आर है, जी ए टू आर है, तो एफ माइनस जी भी कहाँ से कहाँ होगा, ए टू आर। तो डिफाइन कैसे करेंगे हम, f minus g of x ये इक्वल्स टू हो जाएगा, जैसे प्लस की जगह f x plus g x, तो यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस करके होगा f x minus g x.
तो सब्ट्रैक्शन ऑफ इमेजेस, इनकी इमेजेस को हम माइनस करेंगे। ऐसे ही दोस्तों आता है multiplication by a scalar. Scalar से मतलब यहाँ पे रियल नंबर से है, देखिए स्केलर, जैसे कोई फंक्शन है एफ और कोई भी रियल नंबर आपने मान लीजिए अल्फा ले लिया, तो दोनों का इंटू हो जाएगा अल्फा एफ। तो होगा क्या इसमें, let f such that x to R be a real valued function. अब देखिए यहाँ रियल वैल्यूड लिया गया है, इसका मतलब एक्स कोई भी सेट हो लेकिन इसके जो इमेजेस हों रियल नंबर होने चाहिए, and alpha be a scalar. तो अल्फा इंटू जब एफ करेंगे हम तो ये कहाँ से कहाँ होगा, एक्स टू आर हो जाएगा, जहाँ पे अल्फा क्या हो है यहाँ पे स्केलर, स्केलर मतलब क्या है यहाँ पे रियल नंबर। और डिफाइन कैसे करेंगे इसको, देखिए दोस्तों यहाँ पे the product alpha f is a function, ये भी फंक्शन होगा, कहाँ से कहाँ होगा, हमने लिख दिया है अल्फा एफ भी कहाँ से कहाँ फंक्शन होगा, एक्स टू आर. और डिफाइन कैसे करेंगे इसमें, जैसे मान लीजिए अल्फा एफ ये फंक्शन है और किसी एलिमेंट एक्स की इमेज निकालेगा तो क्या हो जाएगा, अल्फा ऑफ एफ एक्स, मतलब इमेज का अल्फा टाइम्स हो जाएगा ये। इस फंक्शन में एफ में हमने अल्फा स्केलर से इंटू किया तो इसके इमेज में भी उसी स्केलर से इंटू हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा है alpha f of x equals to alpha of f x, where x कहाँ बिलोंग करेगा, एक्स में। नेक्स्ट देखिए दोस्तों fourth, quotient of two real function. Quotient का मतलब रेशियो से होता है या डिवाइड से भी आप ले सकते हो यहाँ पे। तो देखिए मान लीजिए दो फंक्शंस है एफ एंड जी, तो इनका कोसेंट कैसे डिनोट करेंगे, एफ बाई जी से, या एफ ऐसे सिंबल भी यूज कर सकते हैं हम लोग। ये होता है इनका कोसेंट एफ और जी का। तो let f and g be two real functions defined from x to R. यहाँ पे डिफाइन किया गया है कहाँ से कहाँ, एक्स से लेकर आर पे। तो देखिए दोस्तों मान लीजिए एफ कोई फंक्शन है यहाँ पे x to R, f such that x to R कोई फंक्शन है और g such that x to R कोई फंक्शन है, तो इसका जो कोसेंट होगा मतलब एफ बाई जी होगा, ये भी कहाँ से कहाँ पे होगा, एक्स टू आर होगा। अब इसको डिफाइन कैसे करेंगे हम, डिफाइन कैसे करेंगे इसमें देखिए f by g of x, ये हो जाएगा image of x with respect to f divided by image of x with respect to g. एक चीज़ ध्यान रखना दोस्तों कि ये जी एक्स जीरो नहीं होना चाहिए। जी एक्स जीरो ना होने का मतलब ऐसा कोई एक्स नहीं लेना है जिसके लिए जी एक्स क्या हो जाए, जीरो। तो डोमेन से ऐसे एक्स को हमें हटा देना है। जो डोमेन लिखना है उसमें इस तरह से लिखना है कि ऐसे एक्स ना हो कि जी एक्स क्या हो जाए, जीरो हो जाए, नहीं तो ये डिफाइन नहीं हो पाएगा। तो देखिए यहाँ पे नीचे हमने लिखा है इसमें function from x to R f by g such that x to R defined by f by g of x equals to f x by g x, g x does not equals to zero, x belongs to x.
चलिए दोस्तों देखते हैं multiplication of two real functions. तो मल्टीप्लिकेशन भी ऐसे होगा दोस्तों जैसे f such that x to R है यहाँ पे और g such that x to R है यहाँ पे, तो दोनों का मल्टीप्लिकेशन एफ इंटू जी कहाँ से कहाँ होगा, ये भी एक्स टू कहाँ होगा, आर होगा। और इसको डिफाइन कैसे करेंगे, f into g of x, ये हो जाएगा f x into g x, means इनका प्रोडक्ट से जो हम इमेज निकालेंगे ये क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट ऑफ इमेजेस, ये चीज़ हो जाएगा। The product और multiplication of two real functions f such that x to R and g such that x to R is a function, क्या हो जाएगा, f into g such that कहाँ से कहाँ x to R, defined by f into g of x equals to हो जाएगा f x into g x for all x belongs to x. जितने भी एक्स एक्स में है उनकी इमेज इस तरह से निकलेगा, f into g of x equals to f x into g x. This is also called point wise multiplication. ये आप हायर क्लासेस में ये टर्म आप यूज करेंगे, देखेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू फंक्शंस में, इसमें नाम देंगे पॉइंट वाइज मल्टीप्लिकेशन। अब देखते हैं दोस्तों इसमें N C E R T text book का एग्जाम्पल नंबर 16 है। इसमें चलिए कोई फंक्शन दिया है f x equals to x square and g x equals to two x plus one, be two real functions, find f plus g of x, f minus g of x, f into g of x and f by g of x. तो दोस्तों बहुत ही ईजी है ये, बहुत ही ईजिली करेंगे हम इसे, आसान सा क्वेश्चन है। पहले निकालते हैं f plus g of x, तो क्या हो जाएगा, सम ऑफ इमेजेस मतलब f x plus g x. अब एफ एक्स क्या है, एक्स स्क्वायर, और जी एक्स क्या है यहाँ पे टू एक्स प्लस वन, तो हो जाएगा x square plus two x plus one. ऐसे ही है f minus g of x, तो क्या हो जाएगा, f x minus g x हो जाएगा। एफ एक्स है एक्स स्क्वायर और जी एक्स कितना है टू एक्स प्लस वन, तो कितना हो जाएगा x square minus two x minus one. ऐसे ही प्रोडक्ट देखिए f into g of x, तो क्या हो जाएगा f x into g x, f x है एक्स स्क्वायर, जी एक्स है टू एक्स प्लस वन, तो एक्स स्क्वायर से इंटू कर दो तो two x cube plus x का स्क्वायर ये हो जाएगा। ऐसे ही देखिए दोस्तों कोसेंट कैसे निकालेंगे हम, f by g of x क्या हो जाएगा, f x by g x कितना हो जाएगा, x square by two x plus one. ध्यान रखना दोस्तों टू एक्स प्लस वन ये जीरो नहीं होना चाहिए, इसका मतलब एक्स की value minus one by two नहीं होना चाहिए। हम one minus one by two उसके डोमेन में नहीं रखेंगे, उसको निकाल देंगे वहाँ से। ऐसे ही देखिए example number 17, let f x equals to root x and g x equals to x be two functions defined over the set of non negative real numbers. Non negative इसलिए दिया गया है क्योंकि यहाँ पे रूट एक्स है, देखिए रूट एक्स तो रूट कैसे नंबर्स का निकलता है? नॉन नेगेटिव रियल नंबर्स का। अब भाई इसमें find f plus g of x, तो f plus g of x क्या हो जाएगा? F x plus g x. तो एफ एक्स हो जाएगा रूट एक्स और जी एक्स हो जाएगा यहाँ पे एक्स। ऐसे ही दोस्तों देखिए f minus g of x है तो कितना हो जाएगा? F x minus g x हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा? रूट एक्स माइनस एक्स। और f into g of x क्या हो जाएगा? F x into g x, यहाँ क्या हो जाएगा? F x into g x हो जाएगा। ये हो जाएगा रूट एक्स इंटू एक्स। अब x into x to the power one by two, ये क्या हो जाएगा? X to the power three by two, ये डिग्री का क्या हो जाएगा? ऐड हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। ऐसे इनका कोसेंट क्या होगा दोस्तों? F by g of x क्या हो जाएगा? F x by g x root x by x, तो ये हो जाएगा x to the power one by two divided by x. तो नीचे क्या हो जाएगा? बचेगा ये माइनस हो जाएगा x to the power one by two, ये जाएगा रूट एक्स। बस ध्यान रखना दोस्तों ये जीरो नहीं होना चाहिए, मतलब एक्स जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, ये ध्यान रखना आपको। अब आते हैं दोस्तों मिसलेनियस एग्जाम्पल्स पे। आप देखिए example number 18, let R be the set of real numbers, define the real function f, f such that R to R by f x equals to x plus ten. तो आर क्या है? Set of real numbers of function को कैसे डिफाइन किया गया है? F x equals to x plus ten and sketch the graph of this function. इसका हमें क्या करना है? ग्राफ ड्रॉ करना है। तो देखिए आप यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान रखना, कोई भी जो इक्वेशन हो, जैसे आपने क्लास टेंथ में पढ़ा था y equals to A x plus B इस टाइप से, तो लीनियर कहलाता है, लीनियर इक्वेशन कहलाता है, लीनियर। ऐसे यहाँ पे अगर एफ एक्स, यहाँ पे है f x, f x equals to A x plus B, तो क्या कहलाता है? Linear function in one variable. X के टर्म में क्या है? लीनियर फंक्शन। तो ये क्या है? एक्स प्लस टेन क्या है? लीनियर फंक्शन। इसका ग्राफ हमें ड्रॉ करना है। तो देखिए आप एक्स की डिफरेंट वैल्यूज रखिए, जैसे एफ एक्स है यहाँ पे एक्स प्लस टेन, अब जैसे हमने जीरो रख दिया है तो एफ जीरो की इमेज क्या हो जाएगा? Zero plus ten equals to क्या हो जाएगा यहाँ पे? टेन। अब माइनस टेन की इमेज क्या हो जाएगा? माइनस टेन प्लस टेन क्या हो जाएगा यहाँ पे? ज़ीरो। ऐसे ही माइनस फाइव की इमेज क्या हो जाएगा? Minus five plus ten equals to five. तो तीन ऑर्डर पेयर्स मिले दोस्तों। ऐसे लीनियर कोई भी लीनियर इक्वेशन हो उसका ग्राफ ड्रॉ करना है तो आपको ठीक दो डिफरेंट पॉइंट्स मिल जाए वो सफिशियंट है। तो यहाँ कितने पॉइंट्स मिल गए? एक मिल गया जीरो कॉमा टेन। यहाँ पे एफ एक्स हम वाई की तरह ले रहे हैं, हम एफ एक्स को क्या लेते हैं? वाई एक्स पे रिप्रेजेंट करते हैं।
ऐसे मिल गया माइनस टेन कॉमा ज़ीरो और थर्ड है माइनस फाइव कॉमा फाइव। तो देखिए दोस्तों इन तीनों पॉइंट्स को हमने मिला दिया तो ये ग्राफ आपको यहाँ सामने मिला, माइनस टेन कॉमा ज़ीरो मिला, यहाँ माइनस फाइव कॉमा फाइव, यहाँ ज़ीरो कॉमा टेन, इनको ज्वाइन कर दिया तो ये मिल गया, ये ये लाइन मिल गया। अब आते हैं दोस्तों एग्जाम्पल नंबर 19 पे। Let R be a relation from Q to Q defined by R equals to A B such that R को कैसे डिफाइन किया गया है देखिए दोस्तों, R equals to A B, ऐसे ऑर्डर पेयर को कलेक्ट करना जहाँ पे ए और बी कैसे नंबर्स हैं, रेशनल नंबर्स हैं। एक बात, दूसरी बात ये हुई कि ए माइनस बी क्या है यहाँ पे, इंटीजर्स होने चाहिए। क्या होने चाहिए, इंटीजर्स। तो क्या शो करना है हमें, हमें इसमें देखिए फर्स्ट क्या है कि A A belongs to R दिखाना, सारे ए आर में हैं। तो आर में होने के लिए क्या कंडीशन है, ए पहले हम देखते हैं ए बी, ए बी कब आर में होगा, आर में कब होगा कि एक ए, ए और बी को एक तो रेशनल नंबर होना चाहिए, पहली कंडीशन। दूसरा ए में से अगर बी को माइनस करते हैं तो जो कुछ भी आए वो एक इंटीजर आना चाहिए, तो कंडीशन है। तो हम देखते हैं यहाँ पे कि एक तो देखिए ए तो रेशनल नंबर है ही, चलिए ठीक है। अब ए ए हमें दिखाना है, ए ए के लिए हम सबसे पहले ए में से ए को माइनस करेंगे तो क्या आएगा यहाँ पे, ज़ीरो। ज़ीरो क्या है, इंटीजर, इंटीजर मिल गया, इसका मतलब ए ए कहाँ बिलोंग करेगा, आर में। तो यही चीज़ है फर्स्ट वाला पार्ट, हमें प्रूव करना है A A belongs to R. तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि A belongs to Q then A minus A equals to zero belongs to Z, तो क्या हो जाएगा, implies A A belongs to R. अब दोस्तों इसका सेकंड पार्ट है A B belongs to R implies B A belongs to R, मतलब अगर ए बी आर में है तो बी ए भी आर में होगा। तो चलिए देखते हैं हम लोग, ए बी आर में है, A comma B belongs to R, तो अगर ए बी आर में है इसका मतलब क्या हो गया कि ए माइनस बी क्या हो जाएगा, इंटीजर हो जाएगा, क्लियर है। अब किसी भी इंटीजर में अगर हम माइनस वन से इंटू कर दें ए माइनस बी, तब भी वो इंटीजर ही रहेगा, ये ध्यान रखना आप। अब हम ए माइनस बी में माइनस से इंटू करेंगे तो कितना हो जाएगा, बी माइनस ए, ये भी कहाँ बिलोंग करेगा, जेड में बिलोंग करेगा। इसका मतलब क्या हो गया, बी माइनस ए भी जेड में है, इसका मतलब B comma A belongs to, B comma A belongs to कहाँ हो जाएगा, आर में। तो जब भी ए बी आर में है, बी ए बी आर में होगा। अब देखिए इसका थर्ड पार्ट क्या है इसमें, A B belongs to R and B C belongs to R implies A comma C belongs to R, मतलब ए बी और बी सी आर में है तो क्या हो जाएगा, ए सी भी कहाँ होगा, आर में होगा। तो देखिए दोस्तों कैसे करेंगे, ए बी आर में है और बी सी आर में है। इसका मतलब क्या हो गया कि ए माइनस बी इंटीजर होगा, बी माइनस सी भी इंटीजर होगा। अब दो इंटीजर्स हो गए तो इनका सम भी क्या हो जाएगा, इंटीजर हो जाएगा। Means a minus b plus b minus c, minus b से प्लस बी कट जाएगा तो बचेगा ए माइनस सी भी क्या हो जाएगा, इंटीजर। अब ए माइनस सी जेड में है, इसका मतलब ए सी कहाँ हो जाएगा, आर में। तो यही हमको प्रूव करना था। ये थर्ड वाला पार्ट हो गया आपका। अब दोस्तों देखते हैं इसमें example number twenty. Let f equals to इतना दिया है, इसका ऑर्डर पेयर का मतलब क्या हो गया कि एफ वन का इमेज वन है, टू का इमेज थ्री है, ज़ीरो का इमेज क्या है यहाँ पे माइनस वन है, और माइनस वन की इमेज क्या है यहाँ पे माइनस थ्री। ये चीज़ दिया है दोस्तों। अब इसमें साथ ही साथ कहता है be a linear function from Z to Z. एक ऐसा फंक्शन है यहाँ पे लीनियर फंक्शन। तो लीनियर फंक्शन होने का मतलब एफ एक्स किस टाइप का होगा, ए एक्स प्लस बी टाइप का है। तो दोस्तों एक तरह से इसमें कहा है कि फाइंड एफ एक्स, मतलब हमको एफ एक्स निकालना है। देखिए कहा है फाइंड एफ एक्स, तो एफ एक्स को हम एज्यूम करेंगे, let f be a linear function, तो एफ एक्स क्या हो जाएगा यहाँ पे ए एक्स प्लस बी। यहाँ पे ए और बी क्या है यहाँ पे रियल नंबर्स हैं। अब ये ए एक्स प्लस बी हो गया। अब चलिए हम कंडीशंस को लिखते हैं, जैसे एफ एक्स हो गया यहाँ पे ए एक्स प्लस बी। अब देखिए यहाँ पे वन की इमेज क्या रखा है, यहाँ पे वन की इमेज वन लिया गया है। अब यहाँ पे एक्स को वन रखिए तो a into one plus b equals to क्या हो जाएगा यहाँ पे one, a into one a ही होगा, तो a plus b equals to क्या हो जाएगा वन। तो यहाँ पे देखिए ए और बी में एक इक्वेशन मिल गया हमको। ऐसे ही देखिए यहाँ पे टू की इमेज क्या है यहाँ पे थ्री, तो टू रखोगे तो टू ए प्लस बी क्या हो जाएगा थ्री। यहाँ पे एक्स को जीरो रखो, एफ जीरो क्या है माइनस वन है, जीरो की इमेज क्या है माइनस वन। तो ए एक्स प्लस बी में रखोगे तो a into zero plus b equals to हो जाएगा माइनस वन। ऐसे ही एफ को एक्स को माइनस वन रखोगे तो एफ ऑफ माइनस वन क्या होगा माइनस थ्री, तो ए एक्स प्लस बी कितना हो जाएगा माइनस थ्री। अब दोस्तों ये चार इक्वेशंस मिल गए, कोई भी दो सॉल्व कर लो और बाकी दो बचे में आप पुट करके देख लो होल्ड कर रहा है कि नहीं कर रहा है। देखिए ए की वैल्यू आ जाएगा कितना, ए की वैल्यू आ जाएगा टू और बी की वैल्यू हो जाएगा माइनस वन। तो एफ एक्स क्या हो जाएगा ए एक्स प्लस बी। अब ए की वैल्यू आप टू रखोगे और बी की वैल्यू माइनस वन, तो एफ एक्स क्या हो जाएगा टू एक्स माइनस वन हो जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ पे। अब आते हैं दोस्तों एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी वन पे आते हैं दोस्तों, ये मिसलेनियस के एग्जाम्पल्स चल रहे हैं अभी।
इसमें है find the domain of the function f x equals to x square plus three x plus five by x square minus five x plus four. तो दोस्तों आपको बताया गया है डोमेन क्या होता है किसी फ़ंक्शन का। डोमेन ऐसे एक्स का कलेक्शन होता है जिनकी इमेजेस मिले, ऐसे एक्स जिनकी इमेजेस मिले। अब आपने कहीं ऐसा कोई एक्स रख दिया जिससे डिनोमिनेटर ज़ीरो हो जाए तो फिर तो इमेज मिलेगा ही नहीं, मतलब फ़ंक्शन क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइंड. तो हमें क्या करना है कि हमें ऐसे एक्स को पता करना है जिस पे फ़ंक्शन नॉट डिफाइंड है और उसको रियल नंबर के सेट से सीधे सीधे डिलीट कर देना है या माइनस कर देना है। तो दोस्तों देखिए यहाँ हमने लिख भी रखा है डोमेन ऑफ एफ क्या है, collection of x whose images exist. ऐसे एक्स को कलेक्ट करना है जिनकी इमेज एग्जिस्ट करे। तो सबसे पहले देखते हैं डिनोमिनेटर ज़ीरो कहाँ होता है। तो हम जो डिनोमिनेटर है x square minus five x plus four, इसको ज़ीरो के इक्वल करेंगे। यहाँ पे फैक्टर करेंगे तो एक्स की वैल्यू जाएंगी वन कॉमा फोर, यहाँ पे क्या गया वन कॉमा फोर। इसका मतलब रियल नंबर के सेट में से हम वन और फोर को हटा देंगे तो जो कुछ मिलेगा वो क्या हो जाएगा, इसमें डोमेन हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे, डोमेन हो जाएगा। चलिए दोस्तों आते हैं example number twenty two. The function f is defined by f x equals to one minus x, x is less than zero, मतलब नेगेटिव है। वन होगा जब एक्स जीरो है और एक्स प्लस वन होगा जब एक्स क्या है ग्रेटर देन जीरो। पॉजिटिव पे एक्स प्लस वन लेना है, जीरो पे वन लेना है, नेगेटिव पे वन माइनस एक्स। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, इसमें कुछ पॉइंट्स ले लीजिए आप। जैसे एक्स को हमने नेगेटिव रखा माइनस थ्री, नेगेटिव पे क्या इमेज मिलता है यहाँ पे, नेगेटिव पे वन माइनस एक्स, तो एफ ऑफ माइनस थ्री की इमेज क्या हो जाएगी, वन माइनस माइनस थ्री, तो one plus three equals to कितना हो जाएगा, फोर। ऐसे ही दोस्तों माइनस टू रखोगे तो थ्री आएगा, माइनस वन पे टू आएगा, जीरो पे वन दिया ही है। अब पॉजिटिव पे क्या है, one plus x, f x equals to one plus x या एक्स प्लस वन जो भी हो, तो वन पे इमेज टू आएगा, टू पे थ्री आएगा, थ्री पे फोर। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने एक्स एक्सिस वाई एक्सिस बनाया है और ये जो वाई एक्सिस है किसको रिप्रेजेंट करता है, ये एफ एक्स को। तो जीरो पे इमेज कितना मिल रहा है यहाँ पे, वन मिल रहा है। वन पे इमेज कितना यहाँ टू मिल जाएगा कहीं, ठीक है। माइनस वन पे भी टू मिल जाएगा और बाकी ऐसे ही आप बना दोगे तो ये वी शेप में ये बन गया आपका ग्राफ, ये चीज़ बन गया। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक, और नेक्स्ट वीडियो में मैं मिसलेनियस एक्सरसाइज और जो बचा हुआ एक्सरसाइज है एक्सरसाइज टू उसको मैं डिस्कस करूंगा। तब तक आप अच्छे से देखिए इस वीडियो को। और दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे हर वीडियो का अपडेट आपको डायरेक्ट मिलता रहेगा। धन्यवाद।